हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल study zone पर। दोस्तों, CRPF paramedical exam date 2021 के बारे में आप सभी के लिए काफ़ी अच्छी न्यूज़ निकल कर आ रही है। आप CRPF paramedical exam date का काफ़ी लंबे समय से इंतज़ार कर रहे हैं, क्योंकि आपकी एक बार जो है परीक्षा को पोस्टपोन कर दिया गया है, जो आपकी रिटन एग्ज़ाम होने वाली थी। और रिटन एग्ज़ाम को इसके कारण पोस्टपोन किया क्योंकि पूरे जगत के अंदर यहाँ पर लॉकडाउन की प्रक्रिया स्टार्ट हो गई थी, जिसके कारण यहाँ पर जो है एग्ज़ाम कराना उस समय पॉसिबल नहीं था। पर दोस्तों, अब जो कैंडिडेट जानना चाहते हैं कि हालात पूरे अनुकूल है, पूरे यहाँ पर जो है कंट्रोल में है, आखिर सीआरपीएफ अब क्यों नहीं पैरामेडिकल की एग्ज़ाम डेट को जारी करता है, आखिर क्या वजह है कि अब जो एग्ज़ाम डेट में डिले हो रही है, आखिर इसकी क्या वजह है, यह वजह जानना चाहते हैं हर एक कैंडिडेट इस चीज़ को, और इसका जवाब आपको आज के इस वीडियो में मिलने भी वाला है। और साथ ही यहाँ पर कुछ कैंडिडेटों का ये भी कमेंट था कि सर जो हमारी एडमिट कार्ड है वो रिटर्न की, वो हमें बाई पोस्ट आएगी या सीआरपीएफ के ऑफिशियल वेबसाइट पर आएगी, इसके बारे में भी हम बात करने वाले हैं। मीडिया रिपोर्ट के अनुसार आपकी एग्ज़ाम डेट को लेकर क्या अपडेट है वो हम आपको बताने वाले हैं, क्योंकि सीआरपीएफ ने तो अभी तक एग्ज़ाम डेट को लेकर कोई भी इम्पोर्टेंट नोटिस नहीं डाला है कि सीआरपीएफ की जो एग्ज़ाम है यहाँ पर पैरामेडिकल की वो इस समय कराई जा सकती है। तो दोस्तों, इस टॉपिक पे हम बात करने वाले हैं, तो बने रहिएगा हमारे यूट्यूब चैनल study zone के साथ। वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा, अगर आपको लगे इन्फॉर्मेशन शेयर करने लायक है तो ज़रूर शेयर करिएगा। और साथ ही आप हमारे Telegram channel study zone SJ पर जुड़ सकते हैं, क्योंकि वहां पर आपको हर एक अपडेट, हर एक इन्फॉर्मेशन यहां पर जो है नोटिफिकेशन के माध्यम से मिल जाएगी। तो अब पहले बात कर लेते हैं कि आपकी एडमिट कार्ड कैसे आएगी। यहाँ पर दोस्तों जो आपकी एडमिट कार्ड है वो बाई पोस्ट आपके घर तक ही आएगी। और कुछ कैंडिडेटों का ये भी कमेंट था कि सर जो हमारी लोकेशन है वो चेंज हो गई है, उसी लोकेशन पर आएगी, जो आपने एड्रेस दिया है उसी लोकेशन पर आपकी जो है एडमिट कार्ड आएगी, उस पर आप किसी तरह का कोई भी चेंजेस नहीं कर सकते हैं। तो जहाँ भी आपकी आएगी वहाँ पर वो आपको अपडेट चल जाएगा और सीआरपीएफ जो है अपने ऑफिशियल वेबसाइट पर जो है आपकी एडमिट कार्ड की लिस्ट भी अपडेट कर देगा। तो यहाँ पर अब जो बात कर लेते हैं कि यहाँ पर जो सीआरपीएफ पैरामेडिकल की जो एग्ज़ाम है वो यहाँ पर कब होगी। पहले दोस्तों मैं आपको बता दूं अपर लेवल की एग्ज़ाम होगी, उसके बाद ही यहाँ पर लोअर लेवल की एग्ज़ाम होगी। आखिर कैलेंडर कब तक जारी हो सकता है एग्ज़ामों का, तो यहाँ पर दोस्तों यह सवाल सभी के मन में बना हुआ है और इस सवालों के जानने के लिए सीआरपीएफ के ऑफिशियल वेबसाइट पर हजारों कैंडिडेट जो है एक दिन विजिट करते हैं और इसकी नोटिफिकेशन पर देखते हैं कि पैरामेडिकल की एग्ज़ाम को लेकर कुछ इन्फॉर्मेशन दिया हुआ है या नहीं दिया हुआ है। तो देखिए दोस्तों, CRPF जब भी कोई नोटिफिकेशन जारी करेगा वो आपको ग्रुप के माध्यम से या चैनल के माध्यम से आपको ऑफिशियल नोटिफिकेशन के बारे में उस इन्फॉर्मेशन को आपको मिल जाएगी। पर दोस्तों सूत्रों की माने एक आपको भी तो कम से कम संभावना डेट पता होना चाहिए कि एग्ज़ाम कब होगी। एग्ज़ाम की हालत आप हर हर एक प्रदेश के अंदर देख रहे हैं कि कितनी ख़राब है। कैंडिडेट संघर्ष कर रहे हैं, आंदोलन कर रहे हैं, यहाँ विज्ञापन सौंप रहे हैं, वहाँ विज्ञापन सौंप रहे हैं। लगभग दो साल से कैंडिडेट अपनी एग्ज़ाम डेट को लेकर, रिजल्ट को लेकर, ज्वाइनिंग को लेकर पूरे तरह से परेशान है, चाहे वो किसी भी फील्ड का हो, वो पुलिस की हो, वो सीआरपीएफ की हो, या यहाँ पर जो है ट्रेडमैन की भर्ती हो, सब तरह से कैंडिडेट जो है पूरे तरह से जो है परेशान है हर एक ट्रेड के अंदर। यहाँ पर दोस्तों कैंडिडेट आर्मी का भर्ती का इंतज़ार कर रहे हैं, आर्मी की भर्ती नहीं आ रही है, इस चीज़ को लेकर पूरे तरह से परेशान है। क्योंकि दोस्तों भर्ती निकालना ज़रूरी नहीं है, उसका एग्ज़ाम भी कराना, उसकी ज्वाइनिंग भी देना, यहाँ पर हर एक चीज़ को भी कराना है। क्योंकि अगर एक भर्ती को आप नॉर्मली देखें तो तीन से चार स्टेप लगते हैं क्लियर करने के बाद, तब जाकर उन पोस्टों पर उन्हें ज्वाइनिंग मिलती है। तो ये सब दोस्तों बातें हैं। पर अब बात कर लेते हैं कि जहाँ पर जो सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स है, सीआरपीएफ है, पैरामेडिकल की एग्ज़ाम कब करा सकता है, मीडिया रिपोर्ट का क्या कहना है। मीडिया रिपोर्ट का दोस्तों यह कहना है कि जुलाई जुलाई में तो आपकी दोस्तों एग्ज़ाम हो नहीं सकती, ना एग्जामिनेशन कैलेंडर जारी होगी। पर मीडिया रिपोर्ट के अनुसार यह बताया जा रहा है कि अगस्त के सेकंड वीक तक जो है आपकी एग्जामिनेशन शेड्यूल जारी कर जा सक कर दी जा सकती है। और यहाँ पर जो है अगस्त के लास्ट वीक तक से जो है अपर लेवल की जो एग्ज़ाम है उसे भी कंडक्ट कराया जा सकता है। ऐसी इंफॉर्मेशन मीडिया रिपोर्ट के अनुसार आ रही है। और दोस्तों आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपने किस ट्रेड के अंदर फिजिकल क्वालिफाइड किया है, वो ज़रूर बताइएगा। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं वीडियो पसंद आए, पसंद आए तो लाइक करेंगे, शेयर करेंगे। और अभी तक आपने हमारा यूट्यूब चैनल study zone को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लेंगे। तो फिर मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद।